नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे H F C limited के बारे में। अगर बात करें कंपनी का स्टॉक प्राइस, कंपनी का स्टॉक sixty four point four five पर ट्रेड कर रहा है। अगर बात करें पिछले पाँच साल की तो थ्री नाइन्टी नाइन परसेंट का यहाँ पर रिटर्न आपको कंपनी में देखने को मिल रहा है। अगर पिछले एक साल की बात करें तो पिछले एक साल में कंपनी ने थर्टी नाइन परसेंट तक के रिटर्न दिए हैं। पिछले कुछ समय कंपनी एक ही ट्रेंड लाइन यानी एक कंसोलिडेटेड जोन के अंदर आपको देखने को मिल रही है। कंपनी ने यहाँ पर एक सौ तीन रुपये तक का हाई भी बनाया था, पहले नाइन्टी फाइव रुपये का बनाया था, उसके बाद एक सौ तीन रुपये तक कंपनी ने हाई भी बनाया था। उसके बाद कंटिन्यूसली यहाँ पर मार्केट का जो सेंटीमेंट है उसके अकॉर्डिंगली और कंपनी यहाँ पर कंटिन्यूसली आपको डाउनवर्ड देखने को मिल रही है। जैसा कि आप हर एक स्टॉक में देख सकते हो, आपको काफ़ी ज़्यादा डाउनवर्ड आपको मूवमेंट देखने को मिल रहा है, जो कि मार्केट का जो है यहाँ पर सिनेरियो कुछ इस प्रकार से है। कुछ एक जो वर्ल्ड लेवल पर कुछ न्यूज़ है उन्हीं के अकॉर्डिंगली यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर बात करें स्टॉक के लॉन्ग टर्म की तो कंपनी को यहाँ पर Bharat net, P L I scheme इनके माध्यम से काफ़ी बड़े बड़े ऑर्डर मिल रखे हैं। और अभी बात करें कंपनी के बारे में, कंपनी को दो दिन पहले एक ऑर्डर मिला है। तो बात करें अगर ऑर्डर की तो बीएसई इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखें अनाउंसमेंट में तो कंपनी को यहाँ पर इकतीस तारीख को एक बार अनाउंसमेंट हुआ है, तो कंपनी को यहाँ पर ऑर्डर मिला है। अगर बात करें और पूरे ऑर्डर की तो यहाँ पर कंपनी ने बीएसई और एनएसई को इन्फॉर्म किया है और बताया है कि जो जो डोमेस्टिक ऑर्डर कंपनी को मिला है उसके अंदर जो नेचर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है उसके अंदर बताया है कि जो supply of various type of optical fibre cable as per customer signification और उसके बाद जो है ऑर्डर वो किस प्रकार का है, यहाँ पर डोमेस्टिक ऑर्डर कंपनी को मिला है। और इसकी अगर बात करें तो टोटल जो अमाउंट है ऑर्डर का दो सौ सैंतीस करोड़ का जो ऑर्डर का अमाउंट है, तो ये ऑर्डर किस प्रकार से कंपनी के लिए बेनिफिशियल हो सकता है। तो अगर बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो अगर बात करें कंपनी के जो टोटल रेवेन्यू होता है उसकी, तो 2018 से लेकर 2022 तक अगर बात करें 2022 के अंदर कंपनी का टोटल रेवेन्यू चार हज़ार सात सौ सत्ताईस करोड़ था। और अगर ऑर्डर की बात करें तो दो सौ सैंतीस करोड़ का ये ऑर्डर है, तो इक्वल फाइव परसेंट के आसपास के कंपनी के टोटल जो ईयरली रेवेन्यू है उसके आसपास का ये ऑर्डर है। तो इसके कारण कंपनी को इस ऑर्डर से काफ़ी ज़्यादा कंपनी के मैनेजमेंट और कंपनी के रेवेन्यू में आपको इम्पैक्ट देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन ऐसे ऑर्डर बार बार में कंपनी को मिलते रहे हैं, जैसे कि भारत नेट और पीएलआई स्कीम में भी कंपनी सेलेक्ट हुई है, उसके अकॉर्डिंगली ऑर्डर कुछ ऑर्डर कंपनी के पहले से पेंडिंग है। तो इस प्रकार कंपनी अगर कंटिन्यूसली कंपनी को ऑर्डर मिलते रहते हैं तो कंपनी के लिए एक अच्छी इंपैक्ट ये आपको देखने को मिलता है, क्योंकि कंपनी का लॉन्ग टर्म का जो प्रोस्पेक्टस है फाइव जी और कंपनी यहाँ पर जिस प्रकार से भारत नेट के माध्यम से एक एक गाँव को, झारखंड में जैसे सभी गाँवों को ऑप्टिकल फाइबर केबल से और जोड़ा है, उसी प्रकार अगर बात करें तो आगे आने वाले पाँच से दस साल के अंदर इस जो कंपनी है इसका एक अच्छा फ्यूचर रहने वाला है, क्योंकि जैसे चाइनीज़ कंपनी का बैन हुआ है उसी माध्यम से ये कंपनी अचानक से आपको इसमें बाउंस जो है बैक देखने को मिला है। और कंपनी का मैनेजमेंट कंटिन्यूसली अपने आप को इंप्रूवमेंट करने के लिए अपना इक्विपमेंट कंटिन्यूसली बीच में इन्होंने फंड राइजिंग भी कंपनी ने किया है, जो कि कंपनी के पक्ष में एक अच्छी इंपैक्ट है। और बात करें पिछले तीन सालों की 2020, 21 और 22, तो कंटिन्यूसली यहाँ पर कंपनी का जो जो रिजल्ट है वो आपको अपवर्ड देखने को मिल रहा है, जो कि कंपनी के पक्ष में पॉजिटिव खबर है। पिछले तीन क्वार्टर से अगर अपन कंपनी का देखें रिजर्व, तो कंपनी ने कंटिन्यूसली अपना रिजर्व है वो बढ़ाया है। कंपनी का रिजर्व मार्च 2022 के अकॉर्डिंगली छब्बीस सौ साठ करोड़ है। ये भी एक कंपनी के पक्ष में अच्छी खबर है। अगर अपन बात करें शेयर होल्डिंग के लिए तो कंपनी के लिए ये कंपनी, ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के प्रोस्पेक्टस से अच्छा है। यहाँ पर प्रमोटर होल्डिंग थोड़ी कम है और लास्ट क्वार्टर के अंदर यहाँ पर प्रमोटर ने प्लेज शेयर बढ़ाए हैं। जैसा कि अगर हम बात मार्च 2021 से लेकर दिसंबर तक यहाँ पर आपको डाउनवर्ड आपको प्लेस शेयर देखने को मिल रहे हैं, लेकिन मार्च क्वार्टर के अंदर आपको प्लेस शेयर 44.72 परसेंट जो कि पहले जून क्वार्टर के अंदर होते थे, ये आपको देखने को मिला है। ये कंपनी के पक्ष में नेगेटिव इंपैक्ट है, लेकिन कंपनी जो फ्यूचर प्रोस्पेक्ट से देखे तो यहाँ पर एक अच्छी आप इस स्टॉक को मान सकते हैं, क्योंकि स्टॉक कंटिन्यूसली और कंपनी कंटिन्यूसली अपने मैनेजमेंट और कंपनी अपने आप में डेवलप करने के लिए यहाँ पर इंप्रूवमेंट कर रही है। Thank you दोस्तों, I hope video आपको पसंद आया होगा।